हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूटूब चैनल बेबी केर वितंचु में तो आज हम बात करेंगे इस टॉपिक पर प्रेग्नेंसी में कब-कब अल्ट्रासाउंड करवाने चाहिए तो चलिए वीडियो में बने रहें उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप मेरे चैनल बेबी केर वितंचु को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे अगर वीडियो इंफर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं कोई भी सवालों तो आप कमेंड कर सकते हैं प्रेग्ने और क्राइनशी में और इसे कराना क्यों जरूरि है यह कई महिनाएं नहीं जानते हैं इतना ही नहीं कुछ महिनाय तो दौरान होने वाली इन इसकैनिंग को लेकर डड़ती भी है कि कहीं इसका बुरासर उनके बोर पर ना पड़े अल्टरसंट के दौरान महिनाओं के स्पिरिए प्रेंग्नियंशनो से महिने में अल्डरसंब कर वाना चाहिए तो चलिए जानते हैं प्रेंक्नेंसी के द दोरन कितनी पार अल्डरसंब करवाना चाहिए एंटी Teach Guide 1st ultra sound during pregnancy भी कहा जाता है एकषाव जानि किया जाता है इस अल्ट्रासाउंड से बच्चे की गर्दन के पीछे न्यूकल फोल्ड की मौटाई को मापा जाता है यह डाउन सिंड्रोम और अन्य जेनेटिक इस्तितियों के जोक्यूम का आकलन करने में मदद करता है यह बच्चे के मेंटली और फीजिकली डवलपमेंट के बारे में सुरुवाती चानकरी देने का भी काम करता है एनुमली इसकेन प्रेगनेंसी के पांचवे महीने यह अठारे से बाइस वे हफते के बीच इसकेन किया जाता है इस अल्ट्रासाउंड में बूर और गर्व की बारिखी से जाच करते हैं यह इसकेन शिशु की दिल, दिमाग, लीड और अन्य अंगों के विकास की जाच करता है इसकेन प्लेसंटा और बच्चे के ओवरॉल विकास की भी जाच की जाती है ट्रम इसकेन प्रेगनेंसी के नौबे महीने यानिकी 36 वे हफते में ट्रम इसकेनिंग की जाती है ये skin delivery से पहले बच्चे के विकास, वजन और इस्थिती का आगलन करता है ये है immunetic cold की मात्रा, placenta, इस्थिती और बच्चे के overall health की जाच करने के लिए किया जाता है ताकि ये decide किया जा सके कि delivery के लिए सब कुछ सही है या नहीं पिरेगनेंसी के दोरान ये तीन ultrasound test, भूड की इस्थिती की चार्च और उनके overall health की आगलन के लिए बहुत जबूरी है I hope जानकरी पसंद आई होगी, thank you